मुझे पता था पहले से कि Pawan Singh को आसनसोल जाना पड़ेगा और मुझे इतना और मुझे इतना भी पता था कि आसनसोल से वो चुनाव नहीं लड़ेंगे।
हाँ, ये भविष्यवाणी आपकी सत्य हुई।
ये सिस्टम ना हो कि अपने माथे पे लिखवा के गए कि पप्पा का नाम ये है तो उधर से टिकट मिल गया।
हाँ। हाँ।
ये सिस्टम ना हो कि आपने कुछ काम नहीं किया लेकिन पार्टी का सिर्फ़ जय जय जयकार किया और उधर से टिकट लेके चले आए।
हुँ।
ईमानदारी से देखा जाए तो चालीस में से पैंतीस ने तो कुछ काम ही नहीं किया, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं।
हाँ।
सिर्फ़ और सिर्फ़ उन लोगों ने अपने बेटे का सेटलमेंट किया है। बिहार के अनेकों सांसद विधायक जो है अपने बच्चों का शादी तक बिहार में नहीं करते हैं कि आ, उनके भोज में जो है कहीं ज़्यादा कार्यकर्ता आ जाए तो खिलाने का व्यवस्था करना पड़ेगा।
हाँ, हाँ। अच्छा जो
जेल का गेट और हॉस्पिटल का बेड, इसी पे पता चलता है कि कौन रिश्तेदार है, कौन दोस्त है, कौन दुश्मन है और कौन फर्जी रिश्तेदार है।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसी बना आसन सुनना और टिकट लौटाना पड़ा।
हाँ।
और टिकट टिकट कैसे लौटाना पड़ा, किस परिस्थिति में लौटाना पड़ा, वो तो वो जानते हैं।
मतलब थोड़ी देर से समझ आई।
किसी भी पार्टी से लड़ेंगे, हम लोग सपोर्ट करेंगे।
हाँ।
गुंजन सिंह भाई हैं।
हाँ, बिल्कुल।
मैं दावे के साथ कहता हूं कि 40 जो सांसद है उनमें से 35 जो है अपना कुर्सी नहीं बचा पाएंगे।
हाँ। हाँ, मतलब 35 लोगों पे खतरा है।
ये मैं चैलेंज ये मैं चैलेंज करता हूँ।
अच्छा, चर्चा 3 नामों की है बिहार में, लगातार 3 बड़े चेहरे बिहार से आ रहे हैं जो कि लोकसभा चुनाव में अपनी दावेदारी ठोक रहे हैं। पहले आप सन ऑफ बिहार मनीष कश्यप, दूसरे पावर स्टार कहे जाने वाले Pawan Singh और तीसरे मगध के गुंजन सिंह। 3 लाल इस बार दावेदारी ठे- ठोक रहे हैं। कुछ नया बिहार में होने वाला है क्या?
अब देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा, वो लोग तो फ़िल्म के कलाकार हैं और वो
बिल्कुल, हाँ, लेकिन तीनों की अपनी अलग-अलग पहचान है, तीनों अपने फील्ड में महारत हासिल कर रखे हैं।
आ, अपने अपने फ़ील्ड में महारत हासिल है, ये बात सही है।
हाँ।
बस मैं यही चाहता हूं कि 2024 का चुनाव जो है वो सूटकेस सिस्टम ना हो कि सूटकेस लेके गए और उधर से टिकट लेके आए।
हाँ। अच्छा।
ये सिस्टम ना हो कि अपने माथे पे लिखवा के गए कि पप्पा का नाम ये है तो उधर से टिकट मिल गया।
हाँ। हाँ।
ये सिस्टम ना हो कि आपने कुछ काम नहीं किया लेकिन पार्टी का सिर्फ़ जय जय जयकार किया और उधर से टिकट लेके चले आए।
हुँ। हाँ।
ये सिस्टम ना हो। सिस्टम ये हो कि आप जाइए, आपकी काबिलियत देखा जाए, आपके अंदर टैलेंट है कि नहीं, आप बिहार के विकास के लिए सक्षम है कि नहीं, आपको लोग पसंद करते हैं कि नहीं, पब्लिक पसंद करती है ना कि नहीं, ये टैलेंट देखा जाए और इस टैलेंट को देख के अगर किया जाएगा तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि 40 जो सांसद है उनमें से 35 जो है अपना कुर्सी नहीं बचा पाएंगे।
हुँ। हाँ। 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 हाँ, मतलब 35 लोगों पे खतरा है।
ये मैं चैलेंज ये मैं चैलेंज करता हूँ। 40 40 में से उनतालीस में से नहीं कह रहा हूँ मैं, पूरा 40 में से 40 का कह रहा हूँ और 40 में से 35 लोग जो है अपनी कुर्सी नहीं बचा पाएंगे।
हाँ, हाँ। हाँ। हुँ, मतलब 5 ही रेस में रहेंगे, अगर ईमानदारी से किया जाए।
सिर्फ ईमानदारी से देखा जाए तो 40 में से 35 ने तो कुछ काम ही नहीं किया, कुछ नहीं किया, कुछ नहीं।
हाँ।
सिर्फ और सिर्फ उन लोगों ने अपने बेटे का सेटलमेंट किया है कि बेटा पढ़ा है बाहर, बेटे का शादी जो है वो बिहार में नहीं करके बाहर करते हैं लोग।
हुँ। हुँ। हाँ। हाँ।
बिहार के अनेकों सांसद विधायक जो है अपने बच्चों का शादी तक बिहार में नहीं करते हैं कि आ, उनके भोज में जो है कहीं ज़्यादा कार्यकर्ता आ जाए तो खिलाने का व्यवस्था करना पड़ेगा।
हाँ, हाँ। हुँ। हाँ। अच्छा जो जो 3 बड़े चेहरे का नाम बिहार से लोकसभा चुनाव के लिए आ रहा है, क्या लगता है ये अगर 3 बड़ा चेहरा अगर निर्दलीय उतर जाए या फिर तीसरा मोर्चा खोल दे तो बिहार की राजनीति उलट-पुलट हो सकती है क्या?
देखिए अब मैं मैं यही कहूँगा कि नए चेहरों को मौका दिया जाना चाहिए।
हाँ।
युवा चेहरों को मौका दिया जाना चाहिए।
हाँ, तीनों तो आप युवा ही हैं।
और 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 सबसे बड़ी बात है कि जो मध्यम वर्गीय परिवार के हों, गरीब परिवार के हों, वैसे युवाओं को मौका दिया जाना चाहिए। आप 40 में से 40 कुर्सी का सीट का उठा के देख लीजिएगा, जो पार्टी मध्यम वर्गीय और गरीब परिवार के युवाओं को मौका दे, आप उन लोगों के साथ खड़े हो जाइएगा।
हाँ। हम्म।
जो सिर्फ और सिर्फ धन्ना सेठ को दे, धनाढ्य लोगों को दे, बड़े लोगों को दे, बाहुबलियों को दे, नेताओं के बच्चों को दे, उनका विरोध कीजिए।
हाँ। अच्छा, Pawan Singh का आप आज का स्टेटमेंट है कि वो कुछ भी हो जाए आरजेडी के साथ नहीं लड़ेंगे, आरजेडी अगर टिकट भी देती है तो।
वो Pawan Singh जाने, Pawan Singh के बारे में Pawan Singh जाने, मनीष कश्यप के बारे में मनीष कश्यप बताएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
उनको क्या करना है क्या नहीं करना है वो समझते हैं, वो जानते हैं, उनके लोग जानते हैं, वो निर्णय कर रहे होंगे, बंद कमरे में निर्णय कर रहे होंगे, वो तो मुझे फोन करके बताया नहीं है।
हम्म। हाँ।
लेकिन मुझे पता था पहले से कि Pawan Singh को आसनसोल जाना पड़ेगा, और मुझे इतना और मुझे इतना भी पता था कि आसनसोल से वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, मुझे इतना पता था।
हाँ। हाँ। ये भविष्यवाणी आपकी सत्य हुई। हाँ। हम्म।
और मुझे इतना पता था अगर टिकट मिला उनको तो आसनसोल से मिलेगा।
हाँ। हाँ।
मैंने इंटरव्यू में ये बात कहा था और उन्होंने उसी वीडियो में कहा था ना ना बाबा ना।
हाँ, बिल्कुल। हाँ। हाँ।
उन्होंने कहा था कि ना आसनसोल ना, ना बाबा ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
जब ये बात उन्होंने कहा था आसनसोल से टिकट मिला तो आप Pawan Singh ji का वीडियो देखिए, उछल रहे हैं, कूद रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं, यानी उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया कि आसनसोल चलिए मनीष कश्यप का बात सही हो गया।
हाँ, बिल्कुल। हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन उसी समय सरस्वती उनके भी जुबान पे बैठी थी कि ना बाबा ना, आसनसोल ना, और टिकट लौटाना पड़ा।
हाँ। हाँ।
और टिकट टिकट कैसे लौटाना पड़ा, किस परिस्थिति में लौटाना पड़ा, वो तो वो जानते हैं, उनको उनका वो कहानी बताएंगे बस।
मतलब थोड़ी देर से समझ आई। हाँ। हाँ।
लेकिन नए लोगों को मौका मिलना चाहिए।
हाँ।
अगर पुराने लोगों ने काम किया है तो ठीक है, पुराने लोगों को मौका दीजिए। अगर पुराने लोगों ने काम नहीं किया है तो जातीय समीकरण साध के कम से कम बिहार को बर्बाद करने के लिए टिकट मत दीजिए।
हाँ। हाँ। तो इस बार बिहार में कौन सा समीकरण चलेगा?
इस बार मजदूर का समीकरण चलेगा, इस बार गरीब किसानों का समीकरण चलेगा, युवाओं के आंखों में जो सपने हैं उसे जिंदा करने वाला समीकरण चलेगा, बिहार में जो भ्रष्टाचार है उसे खत्म करने वाला समीकरण चलेगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
इस बार जात का तो समीकरण नहीं चलने वाला है बिहार।
लेकिन बिहार में ही तो जाति जनगणना भी होती है।
होती है, ठीक है, हो गई ना, अब विकास कीजिए।
हाँ।
अगर नहीं विकास हो रहा है तो उन सब चीजों से ऊपर उठ के जो है एक बार मैं एक बार हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं सभी बिहार के लोगों से कि 2024 में चुनाव है और 2025 में चुनाव है, एक साल बाद विधानसभा का चुनाव है।
हाँ। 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 हम्म।
इन दोनों चुनाव में आपने 75 साल से जैसे भी वोट किया हो कीजिए। इन दोनों चुनाव में आप लोग जातिवाद से ऊपर उठ के काबिलियत पे वोट कीजिए। मैं दावे के साथ कहता हूं कि 2030 में बिहार जो है इस देश का टॉप थ्री राज्यों में से एक होगा और फिर बिहार का दौर आ जाएगा।
हाँ। हाँ। अच्छा, अगर गुंजन सिंह की बात करें, लगातार आपका चर्चा गुंजन सिंह करते रहते हैं, ये भी उनका कहना है कि अगर भाई इलेक्शन लड़ेगा तो सपोर्ट में आएंगे, बिल्कुल।
भाई है वो, भाई है वो, सुनिए, वो किसी भी पार्टी से लड़ेंगे, हम लोग सपोर्ट करेंगे।
तो अगर वो इलेक्शन लड़ते हैं तो आप सपोर्ट में जाइएगा? हाँ।
गुंजन सिंह भाई हैं, ठीक है, क्योंकि
हाँ, बिल्कुल। हाँ।
जेल के अंदर वो मेरे से मिलने आए थे।
हाँ।
जो झाल होता है ना, जेल का गेट और हॉस्पिटल का बेड, इसी पे पता चलता है कि कौन रिश्तेदार है, कौन दोस्त है, कौन दुश्मन है और कौन फर्जी रिश्तेदार है, इसी पे।
हाँ। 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 हाँ।
दोस्त और दुश्मन की पहचान जो है ना, बिहार में कहावत है कि दोस्त और दुश्मन की पहचान जेल के गेट पे और हॉस्पिटल के बेड पे होता है।
हाँ। हाँ।
और मैंने कुछ लोगों को देखा है जो मेरे लिए समर्पित थे, उन लोगों को धन्यवाद, ज़िंदगी भर एहसान रहेगा। उसमें गुंजन सिंह भी एक है।
हाँ।
तो गुंजन सिंह के खिलाफ तो मनीष कश्यप कभी नहीं जाएगा।
हाँ। मतलब चुनाव में इस बार गुंजन सिंह, पा-, पावर स्टार Pawan Singh और सन ऑफ बिहार मनीष कश्यप तहलका मचाने वाले हैं, एक नया इतिहास रचने वाले हैं।
वो तो देखिए, वो भविष्य बताएगा, लेकिन हमारा काम क्या है कि हम अपना प्रयास करें।
हाँ।
आ, लड़ेंगे नहीं तो जीतेंगे कैसे?
हाँ।
लड़ेंगे जरूर।
लड़ना फिक्स है।
आसमान की ऊंचाइयों को अगर नापना है तो अपने पंख को खोल के उड़ना तो पड़ेगा।
हाँ। हाँ।
अगर गिरने के डर से हम लोग उड़ना छोड़ दे तो शायद जो है हम अपने सपनों को जो है कभी पूरा नहीं कर पाएंगे अपने जीवन में। तो चलिए, आसमान की ऊंचाइयों को हर बिहारी नापते हैं, अपने पंख को फैलाते हैं और अपने सहारे जो है उड़ने का प्रयास करते हैं। देखते हैं आसमान की ऊंचाइयों ऊंचाई पे कहाँ तक पहुंच पाते हैं हम लोग।
लोकसभा चुनाव को लेके बिहार में चर्चा काफी तेज है, क्योंकि इस बार बिहार के तीन बड़े युवा जो अपने अपने काम में महारत हासिल कर रखे हैं, तीनों के नाम का डंका बजता है। इस बार वो लोकसभा चुनाव में अपनी दावेदारी ठोक चुके हैं और कहना है कि कुछ भी हो जाए लेकिन लोकसभा चुनाव तो लड़ना ही है। इस बार देखना है कि जनता हमें एक्सेप्ट करती है या नहीं। अगर एक्सेप्ट करती है तो विकास की बात होगी, भ्रष्टाचार मुक्त बिहार बनेगा। आइए खबरों के लिए बने रहें। जय हिंद।